हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपनी इस वीडियो में पढ़ेंगे टीनिया सोलियम के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं टीनिया सोलियम जो है वो एक उभयलिंगी जीव होता है, यानी हर्मेफ्रोडाइट होता है। यानी इसके जो हर प्रोग्लोटिड होता है, मैच्योर प्रोग्लोटिड होता है, उसमें मेल और फीमेल सेक्सुअल ऑर्गन्स का एक सेट होता है, जैसा कि हम इस चित्र में देख रहे हैं, राइट ना। इस चित्र के अंदर हम देख रहे हैं ये एक सेगमेंट है पूरा का पूरा, और इस एक प्रोग्लोटिड के अंदर मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स दोनों पाए जाते हैं। ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो हैं ये मेसेनकाइमा से डेवलप होते हैं और उसी मेसेनकाइमा में ये धंसे हुए रहते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है टीनिया सोलियम में कि टीनिया सोलियम जो है वो प्रोटोएंड्रस कंडीशन पाई जाती है। प्रोटोएंड्रस का मतलब होता है कि इनमें हर सेगमेंट में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पहले डेवलप होते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो बाद में डेवलप होता है। तो इस तरह से जब हम बात करते हैं तो जो इसकी बॉडी होती है उसका जो मैच्योर सेगमेंट होते हैं, ठीक है, पहले वाले सेगमेंट्स नेक के जस्ट नीचे होता है इमेच्योर सेगमेंट्स, और उसके बाद होते हैं मैच्योर सेगमेंट्स। तो जो मैच्योर सेगमेंट्स के जो साढ़े चार सौ के आसपास जो प्रोग्लोटिड्स होते हैं उसमें से पहले हंड्रेड या वन फिफ्टी जो प्रोग्लोटिड्स होते हैं उसमें सिर्फ मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाते हैं, और उसके बाद वाले जो देह खंड होते हैं उनमें फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दोनों पाए जाते हैं और वो हर्मेफ्रोडाइट हो जाता है। तो ये जो कंडीशन होती है कि जहाँ पर पहले मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स डेवलप होते हैं उस कंडीशन को हम कहते हैं प्रोटोएंड्रस कंडीशन। इनकी जो, जो जितने भी मैच्योर सेगमेंट्स होते हैं, जब ये मैच्योर सेगमेंट्स के बाद जो पीछे वाले जो सेगमेंट्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं ग्रेविड सेगमेंट्स। जो ग्रेविड सेगमेंट्स होते हैं उन ग्रेविड सेगमेंट्स के अंदर हाईली ब्रांच्ड यूट्रस प्रेजेंट होता है और जहाँ पे सिर्फ फर्टिलाइज्ड एग प्रेजेंट होते हैं, बाकी सारे ऑर्गन्स जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और इन सेगमेंट्स को हम कहते हैं ग्रेविड सेगमेंट्स। तो इस तरह से आज हम पूरा पढ़ेंगे टीनिया सोलियम का रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। चलिए हम पहले पढ़ेंगे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। तो टीनिया सोलियम के मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में मेन पार्ट होता है testis, vasa efferentia, deferentia, penis and cirrus sac. अब हम एक एक करके इनके बारे में पढ़ लेते हैं। टेस्टीज या वृषण, इसमें जो टेस्टीज पाए जाते हैं वो कैसे होते हैं, बहुत सारे होते हैं और छोटे-छोटे जो ये गोल ब्लैक डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, दिस, ये जो ब्लैक डॉट्स दिखाई दे रहे हैं ये सारे के सारे मेसेनकाइमा में ऊपर की सतह पर बिखरे हुए रहते हैं।
स्फेरिकल बॉडीज होती है, पूरी बॉडी के अंदर ये बिखरे हुए रहते हैं। और कुछ साइंटिस्ट ये कहते हैं कि ये असंख्य जो है वो अलग-अलग टेस्टिस नहीं होकर के एक ही टेस्टिस होता है जो सब डिवाइड हो करके छोटे-छोटे सेगमेंट्स में चेंज हो जाता है। तो इस तरह से इसका जो टेस्टिस होते हैं वो कैसे होते हैं, स्मॉल स्फेरिकल बॉडीज होती है जो पूरे पैरेन्काइमा या मेसेनकाइमा में बिखरे हुए पाए जाते हैं। हर मिजे, हर टेस्टिस से एक बारीक नली निकलती है, जिसे थोड़ा सा हम बड़ा कर लें डायग्राम को, राइट। हर टेस्टिस से ये जो छोटे-छोटे हैं ये सारे इसके टेस्टिस हैं, राइट। और ये टेस्टिस से एक छोटी-छोटी जो है, सॉरी, छोटी छोटी जो है वो नलियाँ जो है वो बहुत बारीक नलियाँ निकलती रहती है और उस नलियों को कहते हैं हम वासा डेफरेंसा, राइट। इसको हम फिर से, इन नलियों को हम क्या बोलते हैं, वासा एफरेंसा बोलते हैं। शुक्रवाहिका निकलती है और ये सारी शुक्रवाहिकाएं जो होती है अपने पास के जो टेस्टिस से निकलती हैं, राइट, राइट, जो पास वाले टेस्टिस होते हैं उन टेस्टिस से मिल जाती है और जुड़ जाती है और अंत में सारी शुक्रवाहिकाएं यानी सारी वासा एफरेंसा देहखंड के बीच वाले एरिया में आकर के मिल जाती है और ये बना देती है एक वासा डेफरेंसा, एक मीडियल पार्ट के अंदर बन जाती है। क्या बन जाती है, राइट। ये सारी की सारी जो है वासा एफरेंसा है, राइट। ये सब की वासा एफरेंसा मिलकर के एक सिंगल नली बना देती है और इस सिंगल नली को हम कहते हैं वासा डेफरेंसा। ये एक मोटी होती है और कॉन्वुलेटेड ट्यूब होती है जो कि प्रोग्लोटिड के लेटरल तट तक, लेटरल एरिया तक बढ़ करके आगे की तरफ जाती है। और ये किस तरह से जाती है, बॉडी के पूरे के पूरे परपेंडिकुलर जाती है। ये जो वासा डेफरेंसा होती है ये बाहर की तरफ आकर के एक सीरस स्ट्रक्चर के अंदर चेंज हो जाती है, यानी सीरस बनाती है। अब जो सीरस होता है, राइट, इसको भी हम बड़ा करके देख लेते हैं। यहाँ पे ये जो बड़ा सा पार्ट दिखाई दे रहा है, ये जो पार्ट है, ये this is the serous, minute, this is the serous और पेनिस जिसे हम कहते हैं। ये जो होता है ये मोटा होता है, मस्कुलर होता है और ये बहिसारित होता है, यानी मैथुनांग का काम करता है। और ये सीरस इसके ऊपर एक ये शीट में बंद रहता है और इसके अंदर सेमाइनल वेसिकल जो है वो एब्सेंट होती है, राइट। जो सॉरी, राइट, ये सीरस जो है, ये सीरस जो है वो आगर बाहर की तरफ जा कर के एक गोनोपोर जेनिटल एट्रियम में जाकर के खुल जाता है। जेनिटल एट्रियम कैसा होता है? एक कॉमन गोनोपोर होता है जो कि फुले हुए एक प्याले के जैसी संरचना पाई जाती है। ये कॉमन गोनोपोर के द्वारा बाहर की तरफ खुलता है और जो कॉमन गोनोपोर होता है वो लेटरल साइड के ऊपर मध्य में एक जो जेनिटल पेपिला, एक उभार जैसे संरचना पाई जाती है जिसे हम बोलते हैं जेनिटल पेपिला, वहाँ पर जाकर के खुलता है। अब जितने भी जो कॉमन गोनोपोर या जेनिटल पेपिला होती है उसके बाद वाला जो सेगमेंट होता है उसके अंदर लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट इस तरह से पाई जाती है। सारी की सारी जो है वो एक साइड में नहीं पाई जाती है। तो इस तरह से अगर हम बात करते हैं कि पूरा जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, इसके अंदर पहला पार्ट टेस्टीज होता है। टेस्टीज से बहुत छोटे-छोटे खंड होते हैं और टेस्टीज जो है सारी टेस्टीज से एक ट्यूब निकलती है जो कि वासा एफरेंसा कहलाती है। वासा एफरेंसा सेंटर में आकर के मिल करके एक मोटी सी ट्यूब बना देती है जिसे हम बोलते हैं वासा डेफरेंसा। ये वासा डेफरेंसा आगे की तरफ एक मोटा मस्कुलर स्ट्रक्चर बनाती है जिसे हम बोलते हैं सीरस, और ये सीरस एक शीट के अंदर बंद रहता है जिसे हम बोलते हैं सीरस शीट। ये सीरस जो होता है ये मेल जेनाइटल पोर के द्वारा एक जेनाइटल एट्रियम में खुलता है और ये जेनाइटल एट्रियम जो है वो कॉमन गोनोपोर के द्वारा बाहर की तरफ खुल जाता है। तो इस तरह से ये हुआ हमारा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अब हम पढ़ लेते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। पहले हमेशा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होता है और उसके बाद फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप होता है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर ओवरी होती है, ओविडक्ट, वूटाइप, वेजाइना, यूट्रस और दो ग्लैंड्स होती है, Mehlis glands and vitelline glands. अब एक एक करके हम पूरा पढ़ लेते हैं। नाउ पहली चीज़ होती है ओवरी, राइट। अब इसकी जो ओवरी होती है हर मैच्योर सेगमेंट्स के ऊपर के 100 से 150 के बाद इसके अंदर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम डेवलप हो जाता है, जैसा कि हमने पहले पढ़ा था। अब जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है इसमें क्या होता है कि जो ओवरी होती है वो नीचे की तरफ जा कर के एक दो बाई लोब्ड ओवरी प्रेजेंट होती है और ओवरी एक ही होती है, लेकिन उसके लोब कितने होते हैं, दो होते हैं। और कुछ लोग इसे एक ही अंडाशय कहते हैं, कुछ कुछ तरह से भी कहते हैं। ये जो जर्मिनल कोर्ड्स होती हैं ये फॉलिकल्स की बनी हुई होती है और ये दाहिनी और बाही दोनों पालियां जो होती है, दोनों जो लोब्स होते हैं ये आपस में आकर के, इसको बड़ा करके देख सकते हैं, इनलार्ज करके, ये जो दोनों लोब्स होते हैं, राइट, ये जो स्ट्रक्चर है ये क्या है, ओवरी के दोनों लोब्स हैं। ये दोनों ओवरी के लोब्स जो है ये आपस में एक ट्रांसफर ट्यूब के द्वारा, जिसे हम कहते हैं ओवरियन इस्थीमस या ओवरियन ब्रिज कहते हैं, राइट, ये this is the ovarian bridge. और इन दोनों ओवरियन ब्रिज से ये दोनों ओवरिया जो है वो आपस में जुड़ी हुई रहती है।
ये जो ओवरियन ब्रिज होता है इसके बिल्कुल बीच में से एक डक्ट जो है वो बाहर निकलती है। इस डक्ट को हम कहते हैं ओवी डक्ट। एक पतली सी ट्यूब जो होती है वो कहलाती है ओवी डक्ट। ये ओवी डक्ट जो होती है ये जब तक ऊ टाइप से मिलने से पहले एक वेजाइना जो होता है, इस वेजाइना की ट्यूब भी यहाँ पर आकर के खुल जाती है। तो इस तरह से ओविडक्ट जो होती है ये पीछे की तरफ आकर के वेजाइना से जुड़ जाती है और जब ये वेजाइना से जुड़ जाती है तो एक फूला हुआ सा स्ट्रक्चर बनाती है और इस फूले हुए स्ट्रक्चर को हम कहते हैं ऊ टाइप। ये जो छोटा सा जो गोल सा जो चैम्बर होता है ये किससे बना हुआ है, एक ऊ टाइप आती है, एक, अ, ओविडक्ट आती है, एक इसके अंदर वेजाइना की ट्यूब आती है और एक इसके अंदर आता है यूट्रस की ट्यूब। ये तीनों मिल करके जो है ये क्या बनाती हैं, ऊ टाइप बनाती हैं। नो नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर होता है वो होता है इसका vagina. <clears throat> Sorry, right, next slide पे हम थोड़ा सा इनलार्ज करके इसको देख लेते हैं, ठीक है। सो ये दोनों जो थी ये थी इसकी ओवरी के दोनों लॉब्स हैं, ये इसकी ब्रिज है जो कि, अ, ओवेरियन इस्थमस जिसको बोलते हैं, और इससे ओवरी इस्थमस से ये सेंटर में एक ओविडक्ट निकली हुई है और ये ओविडक्ट जो है जब ये आपस में आती है तो ये जो वेजाइना की जो ट्यूब आ रही है इस वेजाइना की ट्यूब से आकर के ओविडक्ट आकर के एक गोल सा स्ट्रक्चर बना देती है। इस गोल से स्ट्रक्चर को हमने नाम दिया था ऊ टाइप। इस, अ, जो ऊ टाइप होता है इसके चारों तरफ जो आपको, अ, छोटी-छोटी बॉल्स दिखाई दे रही हैं, राइट, ये जो छोटी बॉल्स दिखाई दे रही है ये कौन सी ग्लैंड्स होती है, मैलिस ग्लैंड्स होती है। अब एक और इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर इसके अंदर होता है जिसे हम कहते हैं वेजाइना। वेजाइना जो है वो एक मुड़ी हुई सकरी सी नली होती है और जिसका एक सिरा जो होता है, चलिए हम इसके आगे ले लेते हैं, राइट, सॉरी, राइट, हम्म, इसका जो, इसको थोड़ा सा इलाज करते हैं, राइट हो गया। ये जो वेजाइना होती है ये, अ, वेजाइना जो है वो आगे की तरफ एक तरफ से अंडवाहिनी से यानी ओविडक्ट से जुड़ी रहती है और इसका दूसरा सिरा जो है वो फीमेल जेनाइटल पोर के द्वारा कॉमन जो, जो गोनोपोर है उसके द्वारा बाहर की तरफ खुल जाता है। अब इसके अंदर जो पीछे की तरफ जब ये यहाँ पे आती है तो ये एक फूला हुआ सा स्ट्रक्चर बनाती है जिसे हम बोलते हैं सेमाइनल रेसेप्टिकल्स। इसके अंदर श-, जो स्पर्म्स है वो कलेक्ट होकर के रहते हैं। ये दोनों जिन्हें आकर के बीच में एक डक्ट बनती है जिसे हम बोलते हैं फर्टिलाइजेशन डक्ट, जहाँ के ऊपर फर्टिलाइजेशन होता है। तो इस तरह से इसमें, अ, जो स्ट्रक्चर है वो प्रेजेंट होता है। अब एक इसके अंदर एक इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर और प्रेजेंट होता है, सॉरी, जिसे हम बोलते हैं यूट्रस, राइट। अब इसका जो यूट्रस होता है वो ऊ टाइप से एक बेलनाकार सी नली निकलती है। इसी में हम यहाँ से देख लें एक बार बड़ा करके। ये ऊ टाइप से, ये जो ऊ टाइप है इसी से एक बेलनाकार सी नली निकलती है और ये क्या बनाती है, आगे जा कर के ऊ टाइप बनाती है। और ये ऊ टाइप जो है वो पूरे सेगमेंट्स में आगे की तरफ जो है वो फैला रहता है, राइट, लाइक this. ये स्ट्रक्चर, ये ऊ टाइप से एक ट्यूब निकलती है और ये पूरा जो स्ट्रक्चर है वो क्या कहलाता है, यूट्रस कहलाता है। अब यूट्रस के दो पार्ट होते हैं, जो छोटी सी ट्यूब होती है उसे हम बोलते हैं यूटेराइन डक्ट, और जो बड़ा ऊपर वाला जो पार्ट होता है उसे बोलते हैं एक्सपेंशन, यूटेराइन एक्सपेंशन। इसमें जो जो इसका यूट्रस होता है वो इसका एक स्पेशल कैरेक्टर होता है। इस यूट्रस के अंदर हज़ारों की संख्या में फर्टिलाइज्ड एग रह सकते हैं और इसके दाईं और बाईं जब ये मैच्योर हो जाता है, राइट, नीचे वाला देखिए, जब ये मैच्योर हो जाता है तो इसके अंदर बाकी सारे सेक्सुअल ऑर्गन्स जो हैं वो डिजनरेट हो जाते हैं और सिर्फ इसके अंदर साइड में जो है वो ब्रांचेस निकली रहती हैं और इन ब्रांचेस जो है इसके अंदर पूरे में सिर्फ और सिर्फ यूट्रस जो है वो रह जाता है, बाकी सब चीज़ें डिजनरेट हो जाती है। और ऐसे सेगमेंट को फिर हम कहते हैं, क्या कहते हैं, ग्रेविड सेगमेंट्स कहते हैं। अब इसकी जो एसेसरी जो दो इसके अंदर ग्लैंड्स पाई जाती हैं वो होती है वेटेलाइन ग्लैंड्स होती है और महलिस ग्लैंड्स होती है, राइट। तो वेटेलाइन ग्लैंड जो होती है ये वेटेलाइन ग्लैंड जो है वो जो नीचे की तरफ हमें दिखाई दे रही है ये लार्ज लोब्यूलेटेड ग्लैंडुलर सेल्स होती हैं जो कि पोस्टीरियर पार्ट के ऊपर पाई जाती है। जो इसमें से एक मीडियन में सेंटर में एक वेटेलाइन डक्ट निकलती है जो कि आगे जाकर ऊ टाइप से जुड़ जाती है और ऊ टाइप के चारों तरफ जो है वो महलिस ग्लैंड्स पाई जाती हैं। ये जो महलिस ग्लैंड्स होती हैं ये यूनिसेलुलर ग्लैंड्स होती हैं और इन्हें हम कहते हैं महलिस ग्लैंड्स। तो इस तरह से फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर जो पार्ट्स होते हैं, ओवरी होती है, सिंगल ओवरी होती है जो बाइलोब्ड होती है। ओवरी दोनों ओवरी जो है वो आपस के अंदर जुड़ी हुई रहती है ओवरियन इस्थमस से। उस ओवरियन इस्थमस के सेंटर से एक ओविडक्ट निकलती है जो आगे जाकर ओवी ऊ टाइप बनाती है। इस ऊ टाइप में मिलने से पहले उधर से एक जो वेजाइना आ रहा है वो वेजाइना भी इसी में जा कर के जुड़ जाता है और इसमें वेजाइना जो है, वेजाइना इससे सॉरी ऊ टाइप से एक ट्यूब और निकलती है जो आगे जाकर यूट्रस का निर्माण करती है। इसमें दो ग्लैंड्स पाई जाती है, महलिस ग्लैंड्स और वेटेलाइन ग्लैंड्स। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे इसकी लाइफ हिस्ट्री और डेवलपमेंट के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.